हर प्रेग्नेंट लेडी चाहती है कि उसके बच्चे का विकास अच्छे से होता रहे, उसका वजन तेज़ी से और अच्छे से बढ़े, उसका मसल मास अच्छे से डेवलप हो, उसके मसल स्ट्रोंग हो, उसका ब्रेन पावर अच्छा हो, बुद्धिशाली बच्चा कौन सी माँ नहीं चाहेगी। तो इन सब के लिए बादाम खाना ज़रूरी है। और हर कोई प्रेगनेंसी के दौरान हर कोई बादाम खाता है, लेकिन कभी-कभी गलत तरीके से खा लेने से या टाइमिंग सही नहीं होने से उसके बेनिफिट्स उसको नहीं मिलते हैं। जी हाँ, बादाम खाने का एक प्रॉपर तरीका होता है, प्रॉपर टाइमिंग होता है। यदि उस टाइम पे और उस तरीके से आप बादाम खाएंगे तो बादाम के जितने भी बेनिफिट्स हैं वो आपको मिलेंगे और आपके बच्चे को भी मिलेंगे, जिससे उसकी हेल्थ अच्छी रहेगी, उसका विकास, बुद्धि, बौद्धिक विकास भी अच्छा होगा, शारीरिक विकास भी अच्छा होगा। तो इसीलिए बादाम किस तरह से खाना चाहिए, किस टाइम पे खाना चाहिए और उसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, मम्मी को कौन से बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, बेबी को कौन से बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, वो सारी चीज़ों का डिस्कशन इस video में हम करने वाले हैं। फ्रेंड, आखिरी तक जुड़े रहेगा। video अच्छा लगे तो उसको शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और अभी तक Garbh Guru को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं बादाम खाने से मम्मी को और बेबी को कौन से फायदे मिलते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं बादाम में ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिसके चलते इतने सारे फायदे मिल रहे हैं। तो बादाम में फाइबर है, प्रोटीन है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स है, जिंक है, मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, कोलिन है, बीटा कैरोटीन है। तो ये सारी चीज़ें आपके लिए भी इतनी ही फायदेकारक है और बेबी के लिए भी इतनी फायदेकारक है। अब बात करते हैं कि कौन-कौन सी जो प्रोटीन विटामिन हमने आपको आगे बताया, तो कौन-कौन सी चीज़ें क्या-क्या काम करती है और कौन से आपके बॉडी पार्ट के लिए वो फायदेकारक है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं प्रोटीन के बारे में। तो प्रोटीन जो होता है वो बच्चे के मास डेवलपमेंट के लिए बहुत ही अच्छे से काम करता है, उसका वजन बढ़ाने में हेल्प करता है, उसके मसल मास को स्ट्रॉन्ग करता है। तो वहाँ पर प्रोटीन है वो डेली के तौर पे आपको मिलता रहेगा, तो बच्चे का वजन अच्छे से बढ़ता रहेगा, उसका विकास अच्छे से होता रहेगा। दूसरा है वहाँ पर रिबोफ्लेविन है, आयरन है और फोलेट है। तो वो क्या काम करेगा, वो आपके बच्चे के बौद्धिक विकास के लिए यानी कि उसके जो ब्रेन डेवलपमेंट है उसके लिए वो बहुत ही अच्छे से काम करता है। आपके बच्चे की बुद्धि शार्प होगी, यदि बाहर आने के बाद वो पढ़ने के लिए जाएगा तो उसको याद शक्ति अच्छी रहेगी। दूसरा, वो बच्चे के नर्वस सिस्टम के लिए बहुत ही अच्छे से काम करता है। नर्वस सिस्टम की डेवलपमेंट में विटामिन बी ट्वेल्व, फोलिक और रिबोफ्लेविन बहुत अच्छे से काम करता है। उसकी मोटर स्किल के लिए बहुत अच्छे से काम करता है। उसकी कोऑर्डिनेशन जो होता है, बाद में आप बच्चा बाहर आ जाए उसके बाद कोऑर्डिनेशन स्किल होती है वो बहुत अच्छे से निखर के आती है। तो यहाँ पर बादाम बहुत अच्छे से उसकी जो बौद्धिक विकास होता है उसके लिए अच्छे से हेल्प कर देता है। विटामिन के है इसके अंदर और विटामिन ई है। तो विटामिन के और ई क्या काम करेगा, वो बच्चे के हेयर के लिए अच्छे से काम करेगा, आई हेल्थ के लिए अच्छे से काम करेगा, उसके ब्रेन हेल्थ के लिए अच्छे से काम करेगा, नर्वस सिस्टम के लिए अच्छे से काम करेगा।
उसके नाखूनों की ताकत के लिए भी अच्छे से काम करता है। दूसरे उसके अंदर आयरन है, तो आयरन क्या काम करेगा, वो हार्ट हेल्थ के लिए अच्छे से हेल्प करेगा और उसका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो अच्छे से मेंटेन रखेगा। उसके अंदर कैल्शियम है तो कैल्शियम उसके जोड़ों के लिए, उसके बोन्स के लिए और उसके हड्डियों के लिए बहुत ही अच्छे से हेल्प करता है, उसके वजन बढ़ाने में भी हेल्प करता है। तो इस तरह से वहाँ पर ये सारी चीज़ें होती है, वो धीरे धीरे वहाँ पर आपके बच्चे के डेवलपमेंट में एक हिस्सा रखती है। तो इसीलिए आपको डेली के तौर पे बादाम खाने ही चाहिए। अब बात हो गई ये तो बेबी के लिए, अब बात करते हैं मम्मी के लिए क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो देखो मम्मी के लिए जितने हमने बेबी को बताए वो सारी चीज़ें, यानी कि उसके हेयर अच्छे होंगे, उसके नाखून अच्छे होंगे, उसकी स्किन अच्छी होगी, उसका जो ब्रेन पावर है वो भी थोड़ा सा बूस्ट हो जाएगा। जी हाँ, प्रेगनेंसी के दौरान याददाश्त थोड़ी सी कम हो जाती है, वो बहुत ही कॉमन दिक्कत है। यदि आप बादाम रेगुलर खाएंगे तो आपकी याददाश्त में कोई फ़र्क नहीं आएगा, उसको एक बूस्ट मिल जाएगा। उसकी स्किन के लिए क्या-क्या काम करेगी, तो देखो उसके अंदर विटामिन के है, विटामिन ई है, तो स्किन में यदि मेलाज्मा डेवलप हो जाता है प्रेगनेंसी के दौरान, यहाँ पर स्पेशली झाइयाँ डेवलप हो जाती है, बटरफ्लाई पिगमेंटेशन जिसको बोलते हैं। तो यदि आप विटामिन ई डेली ले रहे हैं, विटामिन के ले रहे हैं, यानी कि बादाम डेली ले रहे हैं, तो आपको वो झाइयाँ होने की दिक्कत नहीं होगी। पिंपल भी बहुत ही डेवलप होते हैं प्रेगनेंसी के दौरान, तो यदि आप बादाम डेली खाते हैं तो आपको पिंपल डेवलप भी नहीं होंगे और पिंपल जो मार्क्स छोड़ जाते हैं वो भी थोड़े से कम हो जाएंगे। यदि आप बादाम का तेल है वो आप रेगुलर तौर पे अपनी टमी पे लगाते हैं, बेबी बम पे लगाते हैं, तो स्ट्राई की दिक्कत भी आपको कम रहेगी। दूसरा हमने बताया था इसके अंदर फाइबर है, तो आप यदि डेली तौर पे बादाम लेंगे तो फाइबर क्या हेल्प करेगा, वो आपके अंदर कॉन्स्टिपेशन जो रहता है उसको कम करेगा, आपके मेटाबॉलिज्म को फास्ट करेगा और आपके अंदर जो एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी है उसको बढ़ाएगा। इसके अंदर जो पोटेशियम है वो रात में जो क्रैम्प्स आते हैं प्रेगनेंसी के दौरान, जिसके कारण आप सो नहीं पाते कभी-कभी, तो वो क्रैम्प्स को कम करने में भी हेल्प करेगा, इम्यूनिटी बढ़ाने में हेल्प करती है बादाम। ये बात तो हो गई फायदों के बारे में, यानी कि इतने इतने फायदे आपको मिलेंगे यदि आप बादाम डेली खाते हैं तो। लेकिन फायदे कब मिलेंगे, यदि आप उसको सही तरीके से सही टाइमिंग पे खाते हैं तो। तो अब बात करते हैं आप उसको कैसे खाएंगे। देखो आपको बादाम को कच्ची नहीं खानी है, उसका रीज़न मैं आगे बताती हूँ आपको। आपको बादाम को भिगोने के बाद उसकी स्किन रिमूव करने के बाद ही खानी है। तो रात में 8-10 बादाम आप लीजिए, कटोरी में उसके अंदर थोड़ा सा पानी डालिए, भिगो दीजिए उसको, सुबह में उसकी स्किन निकाल के आप खाली पेट खा लीजिए। अब उसके भिगोना क्यों है, देखो भिगोने से जो डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं वो उसके अंदर से सिक्रेट होते हैं, जो ये बादाम को अंदर एब्जॉर्प्शन, उसके जो विटामिन्स मिनरल्स हमने आगे बताए वो सब एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है, उसके जो बेनिफिट्स है वो हमें देने में हेल्प करता है, तो इसलिए उसको भिगो के खानी चाहिए। और स्किन क्यों निकालनी चाहिए, देखो स्किन के अंदर टेनिन नाम का एक सब्सटेंस रहता है। ये टेनिन नाम का सब्सटेंस क्या काम करता है, जो हमने न्यूट्रिशन आगे बताया वो सारी चीज़ों को बादाम के अंदर लोक रखता है। अब यदि आप स्किन के साथ खाएंगे तो न्यूट्रिशन आपको कैसे मिलेगा, सारी चीज़ों का फायदा कैसे मिलेगा, इसलिए स्किन निकाल देने से उसका एब्जॉर्प्शन अच्छे से वहाँ पर हो जाएगा और आपके सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। तो बादाम को ऑलवेज पहले तो उसकी स्किन निकालिए और उसके बाद ही आप खाएंगे। दूसरा एक बादाम का फ़ायदा ये है कि आपके अंदर जो हंगर प्रिंग्स आते हैं, यानी कि थोड़ी थोड़ी देर में आपको भूख जो लगती रहती है, जिसके चलते आपका वेट बढ़ जाता है प्रेगनेंसी के दौरान, जो एक बार बच्चा डिलीवर हो जाए उसके बाद कम करने में बहुत ही मुश्किल रहता है। तो हंगर प्रिंग्स जो आते रहते हैं उसको कम करने में भी हेल्प करेगा। आपको एक सेटाइटिस फीलिंग देगा, यानी कि आपको ऐसा लगेगा कि मैं जो खा रहे हैं उसमें आपको संतोष हो जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा भूख बार बार नहीं लगेगी। तो सेटाइटिस फीलिंग देने में भी आपको वहाँ पर बादाम हेल्प कर देता है। दूसरा, यदि आपको वहाँ पर दूध की एलर्जी है, दूध नहीं पी सकते, तो आप बादाम का दूध भी पी सकते हैं। आलमंड मिल्क पीने से भी बहुत सारे फायदे आपको मिलते हैं। तो यदि आप और कोई दूध नहीं पी सकते तो बा-, बादाम का दूध भी आप पी सकते हैं। दूसरा एक फ़ायदा आपको ये भी है कि आप क्या कीजिए, रात में आप बादाम को भिगो दीजिए, उसकी स्किन सुबह में निकालिए और उसकी पेस्ट बना दीजिए और वो पेस्ट को भी आप मसाज करेंगे फेस के ऊपर तो अच्छा सा ग्लो आ जाएगा। तो इस तरह से बादाम के बहुत सारे फ़ायदे हैं जो प्रेगनेंसी के दौरान आपको मिलते हैं, यदि आप बादाम अच्छी तरीके से जैसे मैंने बताया वैसे भिगो के स्किन निकाल के खाएंगे तो। इसमें से भी कुछ क्वेरी है, कुछ कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं, या फिर आप Instagram पे ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे क्यू एन ए सेशंस होते रहते हैं, जल्दी से आंसर मिल जाएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अभी तक Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए फ्रेंड्स, जल्दी से मिलेंगे नए वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.